क्या Hrithik Roshan दे पाएंगे साउथ के सुपरस्टार यश को टक्कर? साउथ की super duper hit film KGF chapter two की सफलता से तो आप लोग वाकिफ हैं। जिस तरह से kgf chapter 2 ने बॉक्स ऑफिस पर आतंक मचाया था, इससे पूरे बॉलीवुड को काफी नुकसान हुआ। बॉलीवुड के कई बड़े स्टार्स की फिल्में kgf chapter 2 के आगे ध्वस्त हो गई। वहीं kgf chapter 2 ने बॉक्स ऑफिस पर बॉलीवुड की कई सुपरहिट फिल्मों की कमाई के रिकॉर्ड तोड़े और उसके बाद लोगों को पता चला कि केजीएफ का पार्ट थ्री भी आने वाला है। इसके बाद से लोगों में kgf chapter 3 को लेकर काफी ज्यादा क्रेज बढ़ गया। लेकिन कल शाम kgf chapter 3 को लेकर एक बहुत बड़ी खबर सामने आई। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ने यह दावा किया है कि बॉलीवुड के सुपरस्टार Hrithik Roshan भी अब kgf chapter 3 का हिस्सा बनने वाले हैं। जैसा कि आपको पता होगा कि kgf chapter 2 में बॉलीवुड से संजय दत्त और रवीना टंडन इस फिल्म में शामिल थे। वहीं kgf chapter 3 में मेकर्स ने अब बॉलीवुड के सुपरस्टार Hrithik Roshan को अपनी फिल्म में लेने का मन बना लिया है। बताया जा रहा है कि मेकर्स Hrithik Roshan को यश के ऑपोजिट कास्ट करना चाहते हैं, लेकिन केजीएफ की टीम ने अभी तक इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं दिया है। वहीं शायद आपको याद नहीं होगा, लेकिन जब kgf chapter 2 की कास्टिंग हुई थी और लोगों को पता चला था कि संजय दत्त यश के सामने ऑपोजिट में नजर आएंगे, तब लोगों ने कहा था कि संजय दत्त जो है यश को पर्दे पर खा जाएंगे। और उसके बाद संजय दत्त का जो अधीरा वाला लुक रिवील किया गया, तब लोगों को पूरा यकीन हो गया कि संजय दत्त इस बार यश को बर्बाद कर देंगे। लेकिन जैसे ही फिल्म रिलीज हुई तो सारा मामला उल्टा हो गया। उल्टा यश ने संजय दत्त को पर्दे पर खा लिया। और अब जब kgf chapter 3 में Hrithik Roshan का नाम आ रहा है तो लोग Hrithik Roshan के लिए भी यही सेम बातें बोल रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि क्या यश Hrithik Roshan को टक्कर दे पाएंगे? कहीं ऐसा ना हो कि Hrithik Roshan के सामने केजीएफ स्टार यश फीके पड़ जाएं। फिलहाल तो kgf chapter 3 को लेकर काफी ज्यादा सोशल मीडिया पर बातें हो रही है। अब देखना यह होगा कि Hrithik Roshan इस फिल्म को लेकर क्या कहते हैं। आपको जान के हैरानी होगी कि Hrithik Roshan ने साउथ की कई बड़ी फिल्मों को ठुकराया है। उनमें से साउथ की सबसे बड़ी फिल्म बाहुबली भी शामिल है। प्रभास से पहले बाहुबली का ऑफर एस एस राजामौली ने Hrithik Roshan को दिया था। आज आप सभी को पता है कि बाहुबली कितनी बड़ी फिल्म है। इसकी सफलता देखकर हो सकता है कि Hrithik Roshan अंदर ही अंदर पछता रहे हो। अब देखना यह होगा कि ऋतिक kgf chapter 3 के लिए हाँ करते हैं या फिर ना। फिलहाल तो kgf chapter 3 की शूटिंग स्टार्ट हुई नहीं है। बताया जा रहा है कि केजीएफ के डायरेक्टर प्रशांत नील अपनी आने वाली फिल्म सालार की शूटिंग में व्यस्त है। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि ऋतिक और अपने रॉकी भाई की स्क्रीन पर केमिस्ट्री कैसी रहेगी? कौन किसके ऊपर भारी पड़ेगा? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।